So hello guys, welcome to my channel Teju Silai tutorial. आज हम बहुत खूबसूरत सा blouse का neck design बनाने वाले हैं। इसे बनाने का तरीका बहुत आसान है और जल्दी से बनके तैयार भी हो जाती है। तो चलिए फटाफट से डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए हमें एक कपड़ा लेना है, जिसके हमें पट्टी इस तरह से फोल्ड करना है। एक इंच की दूरी पे हमें सिलाई लगाते हुए आगे की ओर बढ़ना है। आप इसकी लेंथ आपके हिसाब से रख सकते हो। आप देख सकते हैं, अगर लेंथ कम हो पट्टी की तो आप उसमें जॉइन लगा सकते हो आराम से। तो कुछ इस तरह से एक पट्टी को फोल्ड करके मैंने अच्छी तरह से एक सिलाई लगा ली है। पट्टी के एक किनारे हमें सिलाई लगाना है ताकि अच्छे से पट्टी हमारी पलट सके। तो आप देख सकते हो कोई भी ऑब्जेक्ट की सहायता से आप पट्टी को ईज़िली इस तरह से पलटा सकते हो। तो आप देख सकते हैं मैंने पेन की सहायता से कुछ इस तरह से पट्टी को फोल्ड कर लिया है। आराम से और जल्दी से ये हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। हमें क्या करना है, जो भी blouse को आपको डिज़ाइन करनी है उसके नीचे पेपर को फोल्ड करके रख लेना है। देन कुछ इस तरह से एक्स्ट्रा मार्जिन करके पेपर को कट कर लेना है। जो भी आपका पेपर है उसके लेंथ की हमें सारी पट्टियाँ कट कर लेनी है। आप देख सकते हैं कुछ ये जो मैं डिज़ाइन बना रही हूँ, ये डिज़ाइन कम से कम मैंने पांच blouse को बनाकर रेडी कर ली है और कुछ शॉर्ट्स में मैंने आपको बताया भी है कि पेपर किस तरह से रखना है और कट करना है, तो आपने देख ही लिया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जो हमने पट्टियाँ कट की है उसे हमें कुछ इस तरह से तीन लेयर में बनाना है। देन सेंटर में पकड़ना है, धागे की सहायता से राउंड राउंड करना है और खींच के तोड़ना है ताकि मजबूती से बिना नोट लगाए हमारा जो डिज़ाइन है अच्छे से परफेक्ट बन के रेडी हो जाए। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से हमारी डिज़ाइन बन के रेडी हो चुकी है। एक बार और देख लीजिए, सेंटर में पकड़ना है, राइट साइड पकड़ना है। देन जो हमारा बन है कुछ इस तरह से बन के रेडी हो जाएगा। ऐसे ही सारे हमें पट्टियों से बन बनाकर रेडी कर लेना है ताकि हम डिज़ाइन में लगा सकें। अब हमें क्या करना है, डेढ़ इंच की दूरी पर हमने पेपर को कट कर लिया है तो डेढ़ इंच का आधा हमने कुछ इस तरह से मार्जिन लगा लेना है। मार्जिन लगाने के बाद ये निशान हमने इसीलिए लगाया है ताकि जो हमारा सेंटर है बन वाला वो अच्छे से कुछ इस तरह से परफेक्टली आ जाए। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से मैंने डिज़ाइन ऊपर की ओर रखी है और मैंने पेन की सहायता से सेंटर में जो निशान लगाया है वो सेंटर में जो धागे से हमने राउंड राउंड किए हैं वो वाला शेप आना चाहिए। तो इसमें ये इक्वल साइज़ में लग के तैयार हो जाते हैं। आधे तो मैंने लगा लिए हैं, सेंटर में हमें कुछ इस तरह से लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से हमें लगाते हुए आगे की ओर बढ़ना है।
ये देखिए, सारी हमने लगाकर रेडी कर ली है। अब नीचे भी हमें सिलाई लगा लेना है, जिसके लिए एक एक बन को कुछ इस तरह से एक दूसरे के ऊपर हमें जमाते हुए आगे की ओर बढ़ना है। ये देखिए, इसी तरह से सारे एक एक करके सिलाई हमें लगा लेना है ताकि अच्छे से परफेक्ट लग के तैयार हो जाए। जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक के पेपर के बाहर निकला हुआ उसे कैंची की सहायता से कट कर लेना है ताकि ये इक्वल साइज़ में और इक्वल शेप में कट के रेडी हो जाए। अब हम क्या करेंगे, उरब कपड़े से एक पट्टी हमें कट कर लेना है। आप देख सकते हैं इसका एक किनारा फोल्ड करके हमें सिलाई लगा लेना है। सिलाई हम इसीलिए लगाएंगे ताकि ये पट्टी लगने के बाद इसके धागे बिल्कुल भी ना निकले। कुछ इस तरह से हम पट्टी का एक सिरा इस तरह से डिज़ाइन के ऊपर रखेंगे। एक सिलाई हमें अच्छी तरह से लगा लेना है राउंड। सिलाई लगाने के बाद हम पट्टी को अंदर की ओर फोल्ड करेंगे, देन हमें ऊपर से एक सिलाई लगा लेनी है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ऊपर से हमें एक सिलाई लगा लेनी है। आप चाहो तो पतली सी गोल्डन एक लेस ऊपर से लगा सकते हो या फिर ऐसे भी ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो आप देख सकते हैं गोल्डन कलर के लेस है मेरे पास, तो कुछ इस तरह से पतली सी एक लेस पाइपिंग के नीचे मैं लगा लेती हूँ। लेस हमारी लग के तैयार हो चुकी है। हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम flower बनाने वाले हैं, जिसके लिए ढाई इंच की चौड़ाई का हमने इस तरह से फैब्रिक कट कर लिया है। हमें त्रिकोण पांच लीफ बनाकर तैयार कर लेनी है। एक एक करके सारी कुछ इस तरह से फटाफट से मैंने सारी लीफ बनाकर रेडी कर ली है। अब हम जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक के सिलाई के नीचे वाला उसे कट कर लेंगे। सुई और धागे की हेल्प से कुछ इस तरह से हमें एक एक टाँके लगाते हुए आगे की ओर बढ़ना है और धागे में सारे हमने जो भी लीफ बनाई है उसे पिरो लेना है। तो आप देख सकते हैं जो मैंने पांच लीफ बनाई थी धागों में अच्छी तरह से पिरो ली है। एक धागे को कुछ इस तरह से खींचना है, दो नोट हमें यहाँ पर लगा लेनी है और हमारा जो flower है beautiful सा बन के रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, छोटी सी एक लेस ले लेंगे, पतली सी, चाहो तो आप डोरी भी ले सकते हो। कोई भी मैचिंग कपड़ा लेकर हमें छोटे छोटे से बन बनाकर यहाँ पर रेडी कर लेने हैं। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से छोटा सा मैं यहाँ पर बन बनाकर रेडी कर लूँगी, जिसके लिए सिंपल मैंने कपड़े को इस तरह से रखकर डोरी डालकर सिलाई लगा ली है। देन सिलाई लगाने के बाद हमें सीधा करना है और एक इस तरह से कैंची से कट लगा लेना है। हमारा सुंदर सा लटकन बनके तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, कुछ इस तरह से जो हमने flower बनाया था उसमें छोटा सा धागा बचा हुआ है तो उसी को कुछ इस तरह से एक से दो नोट लगा लेंगे ताकि जो हमने डोरी बनाई है अच्छे से अटैच हो पाए। तो कितना सुंदर और खूबसूरत हमारा flower बनके रेडी हो चुका है और छोटा सा बटन लगाने के बाद ये तो और भी ज़्यादा प्यारा लगने लगा है।
आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने डिज़ाइन बनाई है यहाँ पर हम मोती लगा लेंगे। अगर आपके पास मोती अवेलेबल ना हो तो आप कुछ इस तरह से गोंद की सहायता से छोटे-छोटे से कोई भी मोती लगा सकते हो, यानी कि पिरोने वाले नहीं, चिपकाने वाले डायमंड लगा सकते हो। तो मेरे पास कुछ इस तरह से बारीक डायमंड है तो मैं इसी को इस तरह से सारे लगाकर रेडी कर लूँगी। तो आपको ध्यान रखना है जब आपका blouse पूरा बन चुका हो उसके बाद ही इसे लगाए ताकि आराम से सूख पाए। तो ये देखिए मैंने पहले ही लगा लिया था क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था। तो इस तरह से सेंटर हमें कर लेना है। सेंटर करने के बाद कुछ इस तरह से जो हमारा neck का सेंटर है उसे रखना है। जब भी हम डिज़ाइन पर सिलाई लगाए इस बात का ध्यान रखें कि डिज़ाइन को अटैच करने से पहले सेंटर से ही स्टार्ट करना होगा और लास्ट में जब हम इस तरह से ऊपर की ओर आए तो डबल सिलाई ज़रूर लगाए। जैसा हमने पहला किया है वैसा ही हम दूसरा भी कर लेंगे। सेंटर से स्टार्ट करना है, सिलाई लगाते हुए आगे की ओर हमें कुछ इस तरह से बढ़ जाना है और जैसे ही हम ऊपर की ओर आए तो डबल सिलाई ज़रूर लगाए। कुछ इस तरह से ऊपर की ओर आना है और डबल सिलाई हमें लगा लेना है। हमारा जो neck है कुछ इस तरह से बनके रेडी हो चुका है। पतली सी गोल्डन कलर की एक लेस हमें लेना है, यहाँ पर लगा लेना है। चाहो तो आप डबल लेस भी यहाँ पर लगा सकते हो, बहुत ज़्यादा खूबसूरत और beautiful ये लगता है। सेंटर में जो लेस का उपयोग मैंने किया था वही लेस मैं बाहर की ओर भी लगा लूँगी। आप देख सकते हैं जहाँ पर भी कॉर्नर आए वहाँ पर हमें छोटा सा इस तरह से नोचेस पकड़ना है, उसके ऊपर इस तरह से सुई को रोकना है, then round आराम से सिलाई लगाना है। बहुत अच्छी तरह से सफाई में ये लेस लग के तैयार हो जाती है। ओवरऑल हमने लेस लगाकर डिज़ाइन को कंप्लीट कर लिया है। चलिए फटाफट से flower को भी अटैच कर लेते हैं। सेंटर में हम flower लगाने वाले हैं, जिसके लिए जो भी हमने डायमंड चिपका हुआ था उससे निकाल लिया है और कुछ इस तरह से हमने डिज़ाइन के ऊपर ही flower को अटैच कर लेना है। अगर आप मशीन पे flower को अटैच नहीं कर पा रहे हो तो हाथों की सहायता से भी सुई और धागे की हेल्प से आप कर सकते हो, ईज़िली आराम से हो जाएगा। जो भी हमने पेपर अटैच किया है पीछे उसे हमें इस तरह से रिमूव कर लेना है। तो जो हमारी डिज़ाइन है बनके कंप्लीट हो चुकी है। चलिए फटाफट से लाइट में मैं आपको बता देती हूँ कि हमारी जो डिज़ाइन है कितनी प्यारी बनके रेडी हो चुकी है, कितनी सुंदर हमारी डिज़ाइन बनके रेडी हो चुकी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना और आगे sleeves वाला जो डिज़ाइन है आप फटाफट से देख लीजिए, इसे भी मैंने बनाया था। जिस blouse का neck मैंने कंप्लीट किया है उसी blouse की ये जो sleeves है बनाकर मैंने कंप्लीट की थी। ये चीज़, ये जो sleeves है बहुत प्यारी और सुंदर लगती है। सिंपल सी एक लीफ बनाकर हमें कुछ इस तरह से रेडी कर लेना है। Then sleeves के सेंटर में रखना है, सिलाई लगा लेना है, जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेना है, छोटे छोटे से नोचेस लगाकर फोल्ड करना है, then ऊपर से एक सिलाई हमें लगा लेना है।
सिलाई लगाने के बाद आप इसमें कोई भी डिज़ाइन ऐड कर सकते हो। चाहो तो छोटे छोटे से यहाँ पर समोसे वाले डिज़ाइन भी आप ऐड कर सकते हो। लेस लगाकर हमारी जो डिज़ाइन है बहुत प्यारी बन के रेडी हो जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा इस तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना आपको वीडियो कैसा लगा और नेक्स्ट वीडियो में किस टॉपिक पे लेके आऊँ ये भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। Thank you for watching guys, bye.